रावन सहेता में इस बात का उल्लेक मिलता है कि रावन ने दस हजार वर्षों तक तपस्या की थी। वो हर एक हजार वर्ष पर अपना एक शीश काट देता था और दसवे शीश से पहले ब्रमाजी प्रकेट हुए थे। रावन ने यह मांगा कि उसे देव, देत्य, गंधर्व, नर, नाग, किन्न, या क्षेत्यादी कोई न मार सके। ब्रमाजी ने रावन वर्दिया, लेकिन कहा कि उसे नर्वानर से खत्रा होगा। कीवदन्तियों के अनुसार, एक हजार वर्षों तक रावन ने कैलाश परवत उठाकर शिवस्तुति की थी। कहते हैं कि लनका में उसका शासन 72 चौकडी काल तक चला था। एक चौकडी में 400 वर्ष होते हैं, ऐसे में रावन ने लनका पर 28,800 वर्ष शासन किया था। वही 41,000 वर्ष की अधे कायू पर श्री राम ने उसे पराजित कर दिया था। उम्मीद है कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आते हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद।